Hello student, welcome back to Pragati classes. तो आज की वीडियो बहुत ही Important Information है आप सभी के लिए जिनका एग्ज़ाम होने वाला है, Boardexam होने वाला है OMR sheet पर। तो उसको लेकर जो है ना, आप में से ही कई स्टूडेंट ने ये कमेंट करके पूछा हुआ है कि क्या आपके जो ये Term 1 Board Exam जो कि OMR sheet पर लिया जाएगा, MCQ बेस्ड पूरा एग्ज़ाम होगा, तो क्या उसमें Negative Marking होगी या नहीं होगी, और उसके बाद उस एग्ज़ाम में तुक्का मारना कहाँ तक सही रहेगा या नहीं रहेगा। तो सबसे पहली बात तो आपको बता दें कि Negative Marking होता क्या है। Negative Marking एक इस टाइप की सिस्टम है जिसके अंदर आप अगर कोई आंसर गलत करते हो तो उसके मार्क्स तो आपको नहीं ही मिलते हैं, बल्कि जो आपने सही किए हो, किए हुए होते हैं उसमें से भी आपके मार्क्स को डिडक्ट कर लिया जाता है। जैसे आपने 4 क्वेश्चन सही किए हुए हैं तो उसमें आपको 4 मार्क्स मिल गए, और पांचवा क्वेश्चन जैसे ही आपने गलत किया तो उसमें क्या होता है कि उसके लिए, अ, 0.25 मार्क्स डिडक्ट कर लिए जाएं, तो वो जो 4 आपने सही किए थे ना उसमें से भी 0.25 हटाकर 3.75 आपका स्कोर हो जाएगा। तो ये तो है आपके Negative Marking सिस्टम जो कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में फॉलो किया जाता है। लेकिन अगर हम बात करें जो आपका Term 1 का Boardexam में जो क्वेश्चंस आएंगे MCQ, वहाँ पर इस Negative Marking स्कीम को फॉलो नहीं किया जाएगा। तो काफ़ी बड़ी अच्छी न्यूज़ है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कि आप जो है ना आराम से आपको बिना किसी डर, बिना किसी झिझक के आपको सारे ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, चाहे आपको आता हो या ना आता हो, लेकिन क्वेश्चंस आपको सारे करने हैं। डेफिनेटली जो क्वेश्चन आता है वो तो आप सही करेंगे, लेकिन जो नहीं आता है उसमें आप तुक्का भी मार सकते हैं। पर एक बात आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि इस OMR sheet को भरते समय कोई भी गलती आपको नहीं करना, क्योंकि ये स्कैन होता है और स्कैन करने के बाद जो है आपका जो है फाइनल रिजल्ट आता है। तो जिस वजह से कुछ भी गलती करोगे तो कंप्यूटर वो चीज़ आपका नहीं समझ सकता है। इस वजह से कभी भी आपको दो ऑप्शन किसी भी हाल में सेलेक्ट नहीं करने हैं। जो भी आपने एक गोले को भरा है उसको कम्प्लीटली अच्छी तरीके से फिल आउट करिए, दूसरे में वो बिल्कुल ना जाए। इन बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ऑप्शनल क्वेश्चन में जितने क्वेश्चंस आपसे कहे गए हैं उतने करिए, और अगर आप पूरे के पूरे कर देंगे तो जो शुरू के क्वेश्चन जितने होंगे उसी को ही वैलिड माना जाएगा, बाद वाले को कैंसिल कर दिया जाएगा। सपोज आपका 10 में से 8 कोई क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए कहा गया है, तो अगर आपने उस 1 से 10 के बीच में 8 ही अटैम्प्ट किए तब तो वो 8 के 8 चेक किए जाएंगे, लेकिन आपने 10 के 10 अटैम्प्ट कर दिए तो शुरू के 8 को देखेंगे, बाद के 2 को नहीं देखेंगे, चाहे वो आपका आंसर ठीक है या गलत है उससे उसे कोई मतलब नहीं है। तो इस Important Information को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए और अपने Boardexam की प्रिपरेशन MCQ सीरीज से जारी रखिए।